हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए Engineer's Basket चैनल को और बेल आइकन दबाइए इस चैनल से रिलेटेड सारे अपडेट्स पाने के लिए। Hello students, welcome to Engineers Basket. आज से हम नए वीडियो लेक्चर सीरीज़ की शुरुआत करने जा रहे हैं। नया जो वीडियो लेक्चर सीरीज़ है हमारा वो GeneralAptitude पे बेस होगा। GeneralAptitude बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आप प्राइवेट या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के लिए, जॉब के लिए या किसी भी एग्ज़ाम के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हैं तो GeneralAptitude का रोल बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होने ही चाहिए। साथ साथ में आपको मैं ये भी बताते रहूँगा कि कैसे शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं जिससे आप अपना टाइम बचा के उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे कुछ ही सेकंड्स में, जिससे आपका टाइम भी बचेगा और और आप जो आंसर भी आएगा वो भी एकदम करेक्ट आएगा। तो GeneralAptitude की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक आता है, मतलब बेसिकली हमें पता होना चाहिए कि GeneralAptitude में क्या क्या आते हैं। तो GeneralAptitude में सबसे पहले number system. Number system में हम जानेंगे कि number system क्या होता है, नंबर्स क्या होते हैं, कितने टाइप्स के नंबर होते हैं, उनकी एडिशनल प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं, उनके डिवीज़र, फैक्टर्स, मतलब प्रॉपर्टी जितनी भी होती हैं सारी नंबर से रिलेटेड सब जानेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है हमारा number system. Number system होते तो वैसे बहुत टाइप के हैं, लेकिन हमें जिस पे ज़्यादा ध्यान देना है इस GeneralAptitude में वो हमारे होंगे डेसिमल number system. ठीक है, डेसिमल number system आपको पता ही होगा, लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ। ज़ीरो से नाइन, ज़ीरो से नाइन के बीच में जो मतलब टोटल दस नंबर हुए, यह इसे हम डेसिमल number system कहते हैं। ठीक है, तो अब हम देखते हैं इनके टाइप्स क्या क्या होते हैं नंबर के। ठीक है, तो ये टाइप्स ऑफ नंबर हो जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको पता ही होगी, नॉर्मल चीज़ें हैं, ये बहुत बचपन में पढ़ा होगा आप लोगों ने, लेकिन फिर भी मैं एक बार रिवीजन कर देता हूँ कि आगे जाके कोई प्रॉब्लम ना हो। तो टाइप्स ऑफ नंबर क्या क्या होते हैं? NaturalNumber होता है, WholeNumber होता है, even number, odd number and prime number. तो ये हमारे टाइप्स ऑफ नंबर्स होते हैं। एक एक करके इनको हम देखेंगे, इनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला आता है हमारा NaturalNumber, सेकंड है WholeNumber, थर्ड है Evennumber, फोर्थ है OddNumber, फिफ्थ है PrimeNumber, सिक्स्थ है CoprimeNumber और सेवेंथ है CompositeNumber. तो एक एक करके इन सबको हम देखेंगे विद एग्जांपल्स कि ये क्या क्या होते हैं।
तो सबसे पहला आता है हमारा NaturalNumber. NaturalNumber क्या होता है? Number which are use for counting. जो भी नंबर हम काउंटिंग के लिए यूज़ करें उसे हम NaturalNumber कहते हैं। काउंटिंग हम स्टार्ट कहाँ से करते हैं? वन से, one two three four five and so on, ठीक है। NaturalNumber हमेशा एन से डिनोट करते हैं, ठीक है। और नेच सबसे जो छोटा NaturalNumber होता है वो होता है वन, लेकिन जो सबसे बड़ा NaturalNumber नंबर होता है वो अभी आज तक पता नहीं चला, वो इन्फिनिटी कह सकते हो आप, लेकिन इन्फिनिटी क्या है ये भी पता नहीं है, ठीक है, क्योंकि हर एक अगला नंबर इसका सक्सेसर होता है और वो सक्सेसर हमेशा NaturalNumber होता है। तो NaturalNumber जो भी काउंटिंग नंबर होते हैं वो NaturalNumber होते हैं, एन से डिनोट करते हैं। सबसे छोटा वन होता है और सबसे बड़ा इन्फिनिटी कह सकते हो आप उसे होता है, ठीक है। सेकंड आता है हमारा WholeNumber. WholeNumber क्या होता है? Natural number which includes zero, ठीक है। ज़ीरो भी, ये WholeNumber भी एक टाइप का NaturalNumber हुआ, बस इसमें डिफरेंस क्या है कि इसमें आपका ज़ीरो भी इंक्लूड हो जाता है। तो इसके लिए भी वही कॉन्सेप्ट है, ज़ीरो से लेके one two three and up to infinity. तो ये हमारा WholeNumber होता है। एक चीज़ याद रखना, every natural number is a whole number, ठीक है। Every natural number is whole number, ठीक है, क्योंकि इसमें वन से लेके इन्फिनिटी है और इसमें भी वन से लेके इन्फिनिटी है, बस ज़ीरो ही तो एडिशनल है। तो सारे जो NaturalNumber होते हैं वो WholeNumber होते हैं, बस एक ज़ीरो ही ऐसा WholeNumber है जो कि NaturalNumber नहीं है, ठीक है। अगला आता है हमारा even number. Even number वो नंबर होते हैं जो टू से डिवाइड हो जाए, ठीक है। फॉर एग्जांपल टू हो गया, फोर हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, ठीक है। तो वैसे नंबर जो टू से डिवाइड हो जाए उसे हम इवन नंबर कहते हैं, ठीक है। अब अगला आता है हमारा OddNumber. OddNumber वो नंबर हुए जो टू से डिवाइड नहीं हो पाएंगे, not divided by two, ठीक है। इसके एग्जाम्पल क्या हो गया? वन हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन एंड सो ऑन, ठीक है। तो OddNumber वो हुए जो टू से डिवाइड नहीं हो पाएंगे। अगला आता है हमारे पास PrimeNumber. PrimeNumber वो नंबर होते हैं जो वन से और खुद से डिवाइड हो, ठीक है। ऐसे नंबर जो वन से और खुद से डिवाइड हो उसे हम PrimeNumber कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं PrimeNumber के क्या क्या होते हैं। जैसे टू हो गया, टू है वो वन से भी डिवाइड होता है और टू से भी डिवाइड होता है, तो टू एक प्राइम नंबर हुआ। फिर आया थ्री, थ्री भी वन से डिवाइड होता है और थ्री से भी डिवाइड होता है। अगला आएगा फाइव, फाइव का भी क्या है, फाइव खुद से भी डिवाइड होता है और वन से भी डिवाइड होता है। ठीक है, तो ऐसी जो नंबर खुद से और वन से डिवाइड हो वो हम प्राइम नंबर कहते हैं। ठीक है, टू एक लौता ऐसा प्राइम नंबर है जो इवन नंबर भी है। ठीक है, बस टू ही है, ये केस स्पेशल केस है, इसके अलावा कोई भी ऐसा इवन नंबर नहीं है जो कि प्राइम नंबर होंगे। एक चीज़ और, अगर आपसे कोई मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि ज़ीरो से लेके हंड्रेड के बीच में कितने प्राइम नंबर आते हैं, तो ज़ीरो से हंड्रेड के बीच में हमारे पास पच्चीस प्राइम नंबर होते हैं। ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताइए वो पच्चीस प्राइम नंबर कौन कौन से होते हैं। ठीक है, अगला आता है हमारे पास coprime number. Co prime number क्या होते हैं? नंबर नहीं, एक्चुअली नंबर्स होते हैं। कोई भी नंबर x और y, इन दोनों का पेयर हम को प्राइम तभी कहेंगे जब इन दोनों के डिविज़र जो होंगे उनके, जैसे x का x के कुछ डिविज़र है, y के कुछ डिविज़र है, तो उन दोनों में जो कॉमन होगा वो वन के अलावा और कुछ नहीं होगा। ठीक है, एग्जाम्पल बताता हूँ, आप समझ जाएंगे। दो नंबर ले लेते हैं हम, जैसे x और y है। एक नंबर हमने ले लिया नाइन, एक नंबर ले लिया टू। तो नाइन के डिविज़र कौन कौन से होंगे? वन वन मतलब नाइन से डिवाइड हो जाएगा, मतलब वन नाइन को डिवाइड कर देगा। ठीक है, वन हो जाएगा, फिर थ्री हो जाएगा और फिर नाइन हो जाएगा। और टू का क्या होगा, वन और टू होगा। तो इन दोनों में कॉमन क्या है, सिर्फ वन है। तो ये दोनों नंबर हमारे को प्राइम नंबर हुए। एक और एग्जांपल लेते हैं, सपोज़ x ले लिया हमने फाइव और y ले लिया सिक्स। अब फाइव के क्या क्या होंगे, वन होगा और फाइव होगा, और सिक्स का क्या क्या होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा और सिक्स होगा। ठीक है, तो इसमें भी वन और वन कॉमन आ रहा है, तो ये हमारा जो पेयर होगा वो हम इसे को प्राइम नंबर कहेंगे। ठीक है, अगला देखते हैं CompositeNumber. CompositeNumber क्या होता है? CompositeNumber वो नंबर हुए जो वन से ग्रेटर हुए, ठीक है, और वो प्राइम नंबर नहीं होने चाहिए। मतलब दो कंडीशन लग रही है, एक क्या कि वो वन से बड़ा हुआ, और वन से अगर बड़ा हो तो वो प्राइम नंबर नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो इसके एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे हमारे, फोर हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, नाइन हो गया। ठीक है, तो अगर हम कंडीशन चेक करें शुरू से, तो पहली कंडीशन है वन से बड़ा होना चाहिए, तो हमारा वन तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। टू के लिए चेक करें तो वन से तो बड़ा है, लेकिन टू जो है हमारा वो एक PrimeNumber है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था ऊपर कि PrimeNumber जो सबसे छोटा और इकलौता इवन नंबर है वो टू है, तो ये टू भी इस केस में नहीं आएगा। थ्री है, थ्री भी हमारा वन से बड़ा होता है, एक कंडीशन ये फॉलो करता है, लेकिन थ्री जो है हमारा वो क्या है, थ्री भी जो है हमारा वो PrimeNumber है, तो ये भी नहीं आएगा। अगला आता है हमारा फोर, तभी मैंने स्टार्ट यहाँ फोर से ही फोर से ही करा था। फोर आता है जो हमारा वन से बड़ा है, एक कंडीशन टू हो गई। दूसरा क्या कहता है कि वो PrimeNumber नहीं होना चाहिए, तो फोर हमारा पता ही है हमें कि PrimeNumber नहीं होता है, तो यहाँ भी ये कंडीशन ट्रू हो गई। तो ये था हमारे composite number, types of number. अगली वीडियो में हम नंबर टाइप्स ऑफ जैसे इंटीजर्स हो गया, irrational number, rational number, real number, ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो till then good bye and take care. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करें।